Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So हमारा चैप्टर जो चल रहा है एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी का chapter number five and you know कि हमने इसके सारे फॉर्मेट को कंप्लीट कर लिया है, बट स्टिल कुछ चीज़ें हैं जिनमें दोबारा हमको रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए देखते हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं डिफरेंशिएशन इन पैरामीट्रिक फॉर्म। ठीक है, सो पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होता है? पैरामीट्रिक फॉर्म जो होता है किसी इक्वेशन का एक डिफरेंट टाइप का फॉर्म होता है। जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई पैराबोला है, ये पैराबोला इस तरीके का है, ये पैराबोला दिया गया है, ओके। अब ये पैराबोला है, इसका इक्वेशन क्या बनेगा? इसका एल्जेब्रिक इक्वेशन बनेगा y square equal to four a x, y square equal to four a x बनेगा। बोलो क्लियर बेटा? तो ये जो रिलेशनशिप आपको दिख रही है ये किसमें दिख रही है? Y में और x में। बट यदि मैं y और x में रिलेशनशिप ना लिख करके एक तीसरे वेरिएबल को इन्वॉल्व करूँ जिसकी रिलेशनशिप y से भी हो और जिसकी रिलेशनशिप x से भी हो, तो इसी इक्वेशन को मैं इस नए वेरिएबल के टर्म्स में लिखूँगा। तो वो जो नया इक्वेशन बनेगा किस चीज का, y square equal to four a x का जो न्यू इक्वेशन बनेगा इस न्यू वेरिएबल के टर्म में, इसको बोलेंगे हम पैरामीट्रिक इक्वेशन। क्या बोलेंगे? पैरामीट्रिक इक्वेशन या पैरामीट्रिक फॉर्म। ठीक है ना? मतलब पैरामीट्रिक फॉर्म में y और x की रिलेशनशिप t के टर्म में डिफाइन होगी। मतलब y जो होगा that is also a function of t and x is also a function of t। जहाँ y और x डायरेक्टली रिलेट करते थे वो डायरेक्ट रिलेट नहीं करेंगे, वो t की मदद से एक दूसरे से रिलेट करेंगे। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ, जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपके सामने एक इक्वेशन लिख रहा हूं। ये मेरे पास एक मेन इक्वेशन है, algebraic equation y square equal to four x. किसका इक्वेशन है? एक पैराबोला का जो एक्स एक्सिस के अलोंग खुलता है। अब इस पैराबोला का मैं आपको पैरामीट्रिक इक्वेशन लिख के दे रहा हूं। इसका पैरामीट्रिक इक्वेशन है x equal to a t square and y equal to two a t. ये देखिए, ये दोनों मिला करके क्या बना रहे हैं? ये बना रहे हैं पैरामीट्रिक इक्वेशन। किस चीज का पैरामीट्रिक इक्वेशन? इस चीज का, y square equal to four a x का। तो y square equal to four a x का पैरामीट्रिक इक्वेशन ये है।
आप कहेंगे सर हम कैसे मान लें, आइए देखते हैं कैसे मान सकते हैं आप। तो हमारे पास जो पैरामीट्रिक इक्वेशन है वो है x equal to A t square और y equal to two A t. ये है अपने पास पैरामीट्रिक इक्वेशन। अब आप जानना चाहते हैं कि इसका मेन इक्वेशन क्या है, तो एक काम करिए, यहाँ से t को एलिमिनेट कर दीजिए। तो यहाँ से t की वैल्यू कितनी आएगी, t की वैल्यू आएगी y अपॉन टू ए, और जो t की वैल्यू आई है वो फर्स्ट में पुट कर दीजिए। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। सो अपने पास क्या है, x equal to A t square. तो x इक्वल टू ए और t की जगह क्या है, y अपॉन टू ए का whole square. So x equal to a, ये बन जाएगा y square upon four a square. A के से ए के cancel, so x square, x equal to y square upon four a. इसको इधर ले जाइए, आपके पास इक्वेशन आ जाएगा y square equal to four a x. आप देखिए हम इसी इक्वेशन की बात कर रहे थे, y square equal to four a x की। बोल रहे थे कि नहीं बोल रहे थे बताइए? हाँ, तो यहाँ पर आपने एक स्पेशल टाइप का इक्वेशन देखा जिसमें वेरिएबल x और y एक तीसरे वेरिएबल पे डिपेंड करते हैं और इस तीसरे वेरिएबल t को हम बोलते हैं पैरामीटर। तो ये इक्वेशन कहलाता है पैरामीट्रिक फॉर्म। अब आइए देखिए कैसे करेंगे डिफरेंशिएशन, किस तरीके से करेंगे डिफरेंशिएशन। ओके, तो इसका डिफरेंशिएशन कैसे होगा? अगर x भी t का फंक्शन है f of t and y भी t का फंक्शन है, देन आपको निकालना है d by d x। तो कैसे निकालेंगे? आप y को भी t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे और x को भी t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। अगर x थीटा का फंक्शन है और y भी थीटा का फंक्शन है तो d by d x कैसे निकलेगा? D by d x निकालने का तरीका dy with respect to theta d by d theta divided by d x by d theta. दोनों को डिवाइड कर दीजिए, आपके पास में d by d x आ जाएगा। क्लियर बेटा? तो आपको अगर डिफरेंशिएट करना है y को x के रिस्पेक्ट में और अगर पैरामीट्रिक फंक्शन दिया गया है तो इंडिविजुअली आपको दोनों वेरिएबल्स को गिवन पैरामीटर के टर्म्स में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। चलिए अब आइए देखते हैं वो क्वेश्चन जिसकी आपने बात की है। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18 है। Find d by d x of the following function express in the parametric form as x equal to e to the power theta plus one theta, e to the power theta multiply है बेटा यहाँ पे, multiply theta plus one by theta and e to the power minus theta, theta minus one by theta. तो इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन आपके पास दिया गया है। ओके, तो आइए इसको हम डिफरेंशिएट करते हैं और देखेंगे कैसे हम इसका डिफरेंशिएशन निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें जो फंक्शन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 18 का, हम फंक्शन लिख लेते हैं।
तो देखिए हमारे पास यहाँ पे जो फ़ंक्शन है, x की वैल्यू पुट करता हूँ मैं। So what is x? X equals to e to the power theta multiply by theta plus one by theta. तो क्लियर है यहाँ पे कि हमें d x by d theta करना पड़ेगा, differentiating with respect to theta. क्या हो जाएगा? D by d theta e to the power theta theta plus one by theta. कैसे करेंगे डिफरेंशिएट? दो फ़ंक्शन है यहाँ पे, first function into differentiation of second function. तो यहाँ पे हमारे पास में first function e to the power theta and differentiation of second function theta plus one by theta का plus second function theta plus one by theta into differentiation of e to the power theta. So simple बच्चा, यहाँ पे clear e to the power theta ही रहेगा। अब d by d x x का होता तो वन हो जाता, तो d by d theta theta का कितना होगा? वन हो जाएगा। अब वन अपॉन थीटा, आप जब d by d x one upon x करते हैं तो आप d by d x x की पावर माइनस वन करते हैं और इसका बनता है minus one upon x square. तो यहाँ पे कितना बनेगा? Minus one upon theta square. बोलिए बेटा, बनेगा कि नहीं बनेगा? Now it is theta plus one upon theta और ई की पावर थीटा का डिफरेंशिएशन अगेन ई की पावर थीटा। चलिए, तो ई की पावर थीटा पूरे से कॉमन आ रहा है, जो जो अंदर है रख दीजिए। तो one minus one upon theta square plus theta plus one by theta. Okay, काफ़ी बड़ी स्ट्रक्चर बन चुकी है। इसको आप सिंप्लीफाई कर लें तो e to the power theta, theta square और थीटा का एलसीएम थीटा स्क्वायर आएगा, थीटा स्क्वायर ये हो जाएगा, थीटा स्क्वायर बन जाए theta square minus one plus ये हो जाएगा हमारे पास थीटा की पावर थ्री, क्योंकि इसके नीचे वन था तो थीटा स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ पर बचेगा हमारे पास थीटा। ओके, तो ये आपका बन चुका है एक प्रकार का function d x by d theta. Function ना बोल करके इसे आप x का derivative with respect to theta बोल दें। इसे इक्वेशन नंबर आप वन दे दें, ठीक है। अब चलिए चेक कर लेता हूँ मैं एक बार कितनी वैल्यू आई है इसकी हमारे पास 18 क्वेश्चन की। तो ये देखिए d x by d theta is equals to e की पावर थीटा, यही हमने निकाला, अपॉन में थीटा स्क्वायर था, theta square minus one plus theta cube plus theta, बिल्कुल सही, यही वैल्यू आई है theta square minus one plus theta cube plus theta. Clear बेटा?
अब हमारे पास दूसरा फ़ंक्शन जो है उसको हम डिफरेंशिएट करते हैं। सो, हमारे पास दूसरा फ़ंक्शन है y, y इक्वल्स टू क्या है हमारे पास दूसरा फंक्शन, y इक्वल्स टू e की power minus theta, y equals to e की power minus theta, theta minus one by theta, e to the power minus theta bracket में theta minus one by theta. तो चलिए d y by d theta करते हैं। First function into differentiation of second function, तो थीटा का वन, बेटा लिखना पड़ेगा कि समझ सकते हैं आप लोग ऐसे ही? चलिए लिख देता हूँ, नहीं लिखूं? अब जब तो पेन चला गई। चलिए <laughs> चलिए first function into second function का differentiation plus second function into d by d theta of e की पावर माइनस थीटा। चलिए ई की power minus theta, d by d theta, theta का वन और माइनस वन अपॉन थीटा का होगा minus one upon theta square, तो ये हो जाएगा plus one by theta square. क्यों? क्योंकि d by d x of one upon x का होता है minus one by x square, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus theta minus one by theta और ई की पावर माइनस थीटा का आपको पता होगा d by d x of e की पावर माइनस एक्स का कितना आता है, माइनस ई की पावर माइनस एक्स, क्योंकि माइनस एक्स को आप टी ले लेते हैं तो उसका टी का फिर d t by d x करेंगे तो एक्स का माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस ई की पावर माइनस थीटा ये हो गया यहाँ पे। चलिए तो ई की पावर माइनस थीटा यदि आप कॉमन ले लेंगे तो आपके पास क्या बच जाएगा, आपके पास बच जाएगा one plus one upon theta square. अब ये प्लस है और ये माइनस है तो मल्टीप्लाई होके ये माइनस हो जाएगा और theta minus one by theta. So e to the power minus theta one plus one by theta square minus theta plus one upon theta. इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर देंगे, ई की power minus theta, now here it is, कितना आ जाएगा एलसीएम, थीटा स्क्वायर आ जाएगा और थीटा स्क्वायर यहाँ पे theta square plus one minus theta का क्यूब प्लस थीटा, ये हमारे पास आ चुका है d y by d theta. Now अब हमको क्या चाहिए है, एक बार हम चेक कर लें d y by d theta. तो d y by d theta हमारे पास आया है ई की power minus theta, theta square plus one, theta square plus one minus theta cube plus theta, बिल्कुल सही। अब हमें चाहिए है d y by d x, जिसे हम लिखेंगे d y by d theta divided by d x by d theta. तो d y by d theta की वैल्यू अभी अभी हमने ऊपर ऊपर निकाली, ई की power minus theta, e to the power minus theta bracket में theta square plus one, theta square plus one minus theta cube plus theta whole divided by थीटा का square. Now d x by d theta की वैल्यू ये निकाली हमने, e to the power theta, theta square minus one plus theta cube plus theta. तो e to the power theta bracket में इसकी वैल्यू आई थी हमारे पास theta square minus one plus theta cube plus theta divided by theta to the power two. देखिए जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दीजिए, ये आपने कैंसिल कर दिया। अब अब तो कुछ कैंसिल होने जैसा है ही नहीं है, तो हमको फाइनली आंसर अपना लिखना पड़ेगा। सो ई की पावर थीटा ऊपर है, ई की पावर माइनस थीटा ऊपर है और नीचे बैठा है ई की पावर थीटा। तो आपने पढ़ा होगा बेस सेम होता तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती है, तो ई की पावर ऊपर की पावर माइनस थीटा और सब्ट्रैक्शन के बाद माइनस थीटा, तो ई की पावर माइनस टू थीटा। तो ये हो जाएगा e to the power minus two theta. अब बाकी की चीज़ें लिख देता हूँ जैसी हैं वो, theta square plus one minus theta cube plus theta and here it is theta square minus one plus theta cube plus theta. तो ये हमारे पास आ गया, यही हमारा आंसर है। क्लियर हुआ बेटा? चेक कर लें, ई की पावर माइनस टू थीटा, ठीक है ना, तो माइनस थीटा क्यूब आगे कर दिया, plus theta square plus theta plus one, theta cube plus theta square plus theta minus one, बिल्कुल सही, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यही आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है।